दोस्तो रोट्स बनाने का काम पिछले 2000 सालों से चल रहा है रोमन से लेकर आज के लोगों तक सभी ने इस प्रोसेस को रिफाइन कर दिया है और आज 21 सदी में हम उस समय में पहुच गए हैं जहां बड़े से बड़े पहाड काट कर रोट्स बनाई जाती हैं और इस रोट कंस्ट्रक्शन में हमारी मदद करती हैं बड़ी और अमेजिंग रोट कंस्ट्रक्शन मशीन से जिनके लिए कुछ भी करना नामुम्किन नहीं है और आज की इस वीडियो में हम ऐसे ही कुछ मशीन सबर नजर डालने वाले हैं तो बने रहिएगा वीडियो के अंद तक हमारे साथ वीडियो शुरू होने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा Volvo SD-115B हमारे लिस्ट में पहला नाम है Volvo SD-115B का जो एक powerful road roller या कहें soil compactor है इसे ही Germany में design किया गया है और ये काफी high-tech है इसके rollers soil के type के हिसाब से अपनी frequency adjust कर सकते हैं जिसे वजह से ये किसी भी तरह की जमीन पर काम में लाया जा सकता है इस 6 मीटर लंबे बीस्ट का वजन 11 टन से भी ज्यादा है और इसका roller 2 मीटर चौड़ा है इसके बेहतरीन तरीके से design traction system के कारण ये किसी भी तरह की location में काम कर सकता है और inclined roads पर चलने में भी इसे कोई परिशानी नहीं आती Contour 700 Contour 700 एक कमाल की machine है और ये roads को paint करने का काम काफी आसान कर देती है इस machine की सबसे खास बात ये है कि इसे operate करने के लिए किसी operator की जरूरत नहीं पड़ती और येक self driving machine है इसे concrete और asphalt से बनी roads पर paint करने के लिए काम पर लगाया जाता है बिलारूस में बनी ये machine paint के लिए thermoplastic और drying enamels का इस्तेमाल करती है और इसके दोनों तरफ sprayer installed है इस machine को चलाने के लिए एक 84 horsepower के engine की जरूर पड़ती है जिसे 100 liter capacity वाले fuel tank से अपनी power मिलती है इस machine में एक बार में साड़े 300 liter तक paint store किया जा सकता है और ये हर घंटे में 5 km तक road को paint कर देती है 5700D 5700D एक new generation concrete slip form paper है road barriers और curbs बनाने में किया जाता है ये 6 meter से ज्यादा लंबा है और इसका कुल वजन 11 ton से कुछ ज्यादा है इस machine को operate करने के लिए एक 130 horsepower के engine की ज़रूरत पड़ती है और ये एक minute में 15 meter तक road barriers construct कर सकता है इसके compact design के कारण इसे एक side से दूसरी side पर ले जाना भी काफी आसान है और इसे area के हिसाब से adjust भी किया जा सकता है commander 3 commander 3 एक large size concrete slip form paper है जिसका काम 5700D की ही तरह curbs और roads barriers बनाने का है इसे अपनी power 114 horsepower के powerful engine से मिलती है और एक minute में ये करीब 30 feet तक construct कर सकता है इस 13 ton की machine के बारे में खास बात ये है कि अपने बड़े size और hydraulic system के कारण ये road के बीच में 6 feet लंबे barriers भी खड़ा कर सकता है इसके high speed performance के कारण construction time काफी कम हो जाता है और traffic पर भी ज्यादा असर नहीं पड़ता GP4 GP4 के साथ अब हम बड़ी machines की league में enter कर चुके है ये machine concrete को road पर बराबर तरीके से spread करने में काम आती है और इसे high quality roads और airports पर runway बनाने के लिए काम में लाया जाता है इस machine के simple control panel के कारण इसे काफी असानी से operate किया जा सकता है साथ ही इसके अंदर intelligent diagnostic और positioning system installed है जिनकी मदद से ये हर minute में 12 मीटर चौड़ी और 6 मीटर लंबी roads को बना सकता है साथ ही बनाई जा रही road के size के हिसाब से आप इसे 40 तन की machine के size को भी adjust कर सकते हैं और जितना चाहें उतना stretch कर सकते हैं Volvo P6870D ABG Sweden में बना P6870D ABG एक छोटा compact paver है जिसे बहुत आसानी से situation के हिसाब से maneuver किया जा सकता है इसे highways और शेहर की सड़के बनाने के लिए खास तोर पर design किया गया है और ये एक बार में 9 मीटर चोड़ी सड़क तक बना सकता है हर घंटे ये machine 700 ton building material को use कर लेती है और इसमें इसकी मदद करता है इसका 175 horsepower वाला धमाकेदार diesel engine इस machine का कुल वजन 14 ton से भी ज्यादा है और ये एक बार में 20 km पर आर की speed तक चल सकता है इसके hopper की कुल capacity 13 ton है और ये 10 घंटे तक बिना रुके काम करने की शमता रखता है MT-3000 अभी तक आपने road गंस्टक्ट करने वाली machine को देखा लेकिन MT-3000 एक high performance oscillating belt material feeder है आसान शब्दों में कहें तो इस machine का काम एक road पेवर machine को लगातार concrete supply करने का है इस machine को इस तरह से design किया गया है कि इसका material flow हमेशा ज्यादा रहे और इसे कई और कामों भी इस्तमाल किया जाता है इस machine की कुल लंबाई 14 मीटर से भी ज्यादा है और conveyor belts के साथ इसका virgin 25 ton है इसके control panel से आप कई तरह के functions को control कर सकते हैं साथ ही इसमें एक laser measurement system भी installed है इस machine का काम अपने hopper से सबसे पहले material prepare करने का है जिसके बाद उसे आगे एक paper machine तक transport किया जाता है और इस पूरी functioning में इस feeder machine की मदद करता है इसका 215 horsepower का विशालका engine Super 3000 सही माइनों में एक mega road construction machine है जिसे जर्मनी में पनाया गया है इस machine को asphalt की बड़ी-बड़ी roads बनाने के लिए इस्तिमाल किया जाता है जिस से काफी labor time बच जाता है इस machine को काम करते देखना एक अलगी experience है क्योंकि एक single pass में building material को बराबर road पर spread कर दिती है और आपके सामने कुछ ही seconds में road बनकर तयार खड़ी होती है ये machine 7 मीटर लंबी है और इसका वज़न 32 तन के गरीब है इस mega machine को अपनी power एक 400 horsepower के engine से बिलती है और ये एक घंटे के अंदर 1610 building material से 52 feet चौड़ी multi lane road को construct करने का काम करती है Cat 24M Cat 24M एक high performance motor grader है जिसे अमेरिका में बनाया गया है इस machine का काम road construction के बड़ रोड को level करने का है इसे road construction के अलावा mining के काम में भी इस्तेमाल लाया जा सकता है इसके काम करने का तरीका काफी मज़िदार है ये अपने front blade से मिट्टी को उखारती हुई चलती है और सभी access material को एक दूसरी जगह deposit कर देती है इस machine की कुल लंबाई 17 मीटर है और इसका वजन 73 टन के करीब है इस machine को अपनी power अपने 535 horsepower वाले engine से मिलती है जिसकी मदद से ये 42 km प्रती घंटे के रफ़तार से चल सकती है इसके blade की लंबाई 7 मीटर से ज्यादा है और एक बार में ये जमीन में 21 इंच की गहराई तक जा सकती है तो दोस्तों ये हैं वो mega machines जो आज की वक्त में modern highways और बाकी roads को बनाने में इस्तेमाल की जा रही है आपको इन machines में से सबसे powerful कौन सी machine लगी हमें comics में बताए उमीद है आपको इस वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और जाते जाते चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलें